हेलो welcome friends. तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2019 से 2022 होगा। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग पेपर सेवन का गेस क्वेश्चन आप लोगों के बीच शेयर करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में जो हम लोग पेपर सेवन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप लोगों के बीच शेयर करने जा रहे हैं, आप लोग कोशिश करना अपना मैक्सिमम टाइम इन्हीं क्वेश्चन के ऊपर दे, क्योंकि ये क्वेश्चन दोस्तों न केवल इम्पोर्टेंट है बल्कि एग्जाम में आना लगभग तय है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों पेपर सेवन भी अन पेपर की तरह हंड्रेड मार्क्स का होगा और आपके पास तीन घंटे का समय होगा और टोटल आपके पास पाँच प्रश्न होंगे। पहला प्रश्न जो होगा दोस्तों वो एक्सप्लेनेशन का होगा जो कि बत्तीस मार्क्स कवर करेगा और इसके अलावा जो चार प्रश्न होंगे वो लॉन्ग क्वेश्चन होंगे जो कि सत्रह सत्रह मार्क्स करके होंगे, यानी सत्रह चौके अड़सठ मार्क्स का चार लॉन्ग क्वेश्चन हो जाएगा और बत्तीस मार्क्स का पहला क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन वाला हो जाएगा, यानी अड़सठ और बत्तीस टोटल हंड्रेड मार्क्स। तो दोस्तों पहला प्रश्न जो आएगा वो एक्सप्लेनेशन से आएगा और आपको पता होगा सिलेबस जब आप पढ़े होगे तो आपको पता चला होगा कि पेपर सेवन में आपको टोटल चार सेक्शन पढ़ना होता है। पहला सेक्शन हो गया पोएम सेक्शन, जिसमें आपको सत्रह से अठारह पोएम पढ़ना होगा। दूसरा सेक्शन हो जाता है दोस्तों नॉवेल सेक्शन, जिसमें आपको केवल एक नॉवेल पढ़ना होगा, the guide. तीसरा सेक्शन हो जाता है दोस्तों एस्से सेक्शन, इसमें भी आपको सात से आठ हिस्से पढ़ना होता है। और चौथा सेक्शन हो जाता है शॉर्ट स्टोरी सेक्शन, इसमें भी आपको आठ से नौ स्टोरी पढ़ना यहाँ पे भी होता है। तो ये चार जो सेक्शन हो गए दोस्तों, इन चारों सेक्शन से एक एक एक्सप्लेनेशन के प्रश्न पूछे जाते हैं पहला सवाल में, और वो चारों प्रश्न आठ आठ मार्क्स करके होते हैं, यानी बत्तीस मार्क्स का आपका हो गया एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन पहला नंबर। तो जब हम एक्सप्लेनेशन के ऊपर बात करेंगे तो वहाँ पे आपको हम एक्सप्लेनेशन से संबंधित गेस क्वेश्चन बताएंगे। वैसे मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे जो मैं यहाँ पे आप लोगों को दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न और पांच प्रश्न का जो गेस क्वेश्चन आपके बीच शेयर करेंगे, केवल आप इन चार क्वेश्चन को ढंग से पढ़ लोगे तो आपका एक्सप्लेनेशन का पोर्शन लगभग समझिए प्रिपेयर हो जाएगा। बस कुछ इसमें ऐड एक्स्ट्रा करना होगा, जो कि हम एक सेपरेट वीडियो बना करके आप लोगों के बीच वीडियो शेयर करेंगे। तो एक्सप्लेनेशन का I think आप लोग समझ गए होंगे। दूसरा जो दोस्तों प्रश्न पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा पोएम पोएट सेक्शन से।
दूसरा प्रश्न में दोस्तों आपके पास बहुत ऑप्शन होते हैं जिसमें होंगे क्या, तो दूसरा प्रश्न इस प्रकार से आएंगे, write a critical appreciation of any one of the following. और इसमें आपके पास टोटल चार से पाँच पोएम होते हैं, जिस पोएम में से आपको किन्हीं एक को चूज करके आंसर देना होता है और वो सत्रह मार्क्स का होता है। तो इस सेक्शन के लिए आप लोग ज़्यादा बिल्कुल मत करना, केवल और केवल आप अगर आप, अ, transformation and the tiger and deer और लोटस एंड साइलेंट स्टेप्स केवल इतने को कर लोगे ना तो आपके एग्जाम में सवाल आसानी से बन जाएंगे। लेकिन मैं आपको बताया कि एक्सप्लेनेशन को भी आपको कवर करना है, इसलिए आप लोग दो तीन जो और है इसको भी कर लेना, इससे आपको बेनिफिट मिलेगा एक्सप्लेनेशन में, आपको एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना होगा। तो I think आप लोग समझे होंगे कि पोएम के लिए कौन-कौन इंपॉर्टेंट है, केवल दो ऊपर का कर लो, एग्जाम में सवाल बन जाएंगे। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये आती है कि दूसरा प्रश्न में आपके पास एक और ऑप्शन है, या तो आप इस पांचों पोएम में से किन्हीं एक पोएम के ऊपर नोट लिखो, या फिर इसी में अथवा करके पांच राइटर के भी नाम आएंगे और उस पांचों में से किन्हीं एक के ऊपर आपको नोट लिखना होगा। और वैसे पांच तो मैं नहीं दूंगा, केवल और केवल मैं आपको दो दूंगा। केवल और केवल अगर आप Toru Dutt and R N tiger को कवर कर लोगे तो आपके एग्जाम में सवाल यहाँ से हंड्रेड परसेंट बन जाएंगे। तो ये तो हो गया दोस्तों दूसरा प्रश्न का गेस क्वेश्चन। चलिए अब हम आपको ले चलते हैं तीसरा प्रश्न जो कि नोवेल सेक्शन से आएगा। दोस्तों नोवेल सेक्शन के लिए आप ज़्यादा बिल्कुल मत करना, केवल ये क्वेश्चन कर लेना, discuss the narrative technique of the novel the guide. और कैरेक्टर से भी सवाल पूछे जाएंगे तीसरा प्रश्न में। तो कैरेक्टर के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट वैसे रोजी है, लेकिन मार्को और वेलन इन दोनों को भी थोड़ा-थोड़ा आप देख लेना, वैसे मोस्ट इंपोर्टेंट रोजी का कैरेक्टर है। तो ये हो गया आपका तीसरा प्रश्न के लिए। दोस्तों चौथा जो प्रश्न पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा एस्से सेक्शन से। तो एस्से सेक्शन के लिए आप ज़्यादा बिल्कुल मत करना, केवल और केवल आप इन तीन चार को कर लेना, science, humanities and religion and the secret of work, ये दो मोस्ट इंपोर्टेंट है। वैसे आप इन दो को भी पढ़ के जाओगे, education for new India and what is culture, और ये भी सत्रह मार्क्स का होगा। पांचवा जो प्रश्न आएगा दोस्तों वो आएगा आपका शॉर्ट स्टोरी सेक्शन से, और शॉर्ट स्टोरी सेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट दो ही है, पहला कंपेनियंस एंड दूसरा स्पैरोज। और यहाँ पे दोस्तों आप कर्मा को भी जरूर कवर कर लेना, हो सकता है ये आपको हेल्प करेगा एक्सप्लेनेशन वाले पोर्शन के लिए। वैसे इंपॉर्टेंट यही दो है, पहला कंपेनियंस एंड दूसरा हो गया स्पैरोज, यहाँ पे पी होगा याद रखना। तो ये हो गया पांचवा प्रश्न। दोस्तों एक बार फिर मैं आप लोगों को बता दूं, पहला जो प्रश्न पूछा जाएगा वो एक्सप्लेनेशन से होगा। यहाँ पे जो हम चार सेक्शन आपको बताए हैं, poem section, novel section, essay section और स्टोरी सेक्शन, इन चारों सेक्शन से एक एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि सत्रह सत्रह मार्क्स करके होंगे, और एक एक एक्सप्लेनेशन के प्रश्न आएंगे जो कि आठ आठ मार्क्स करके होंगे। तो चारों से एक एक आ जाएंगे आठ मार्क्स का, तो आठ चौक बत्तीस मार्क्स हो गया आपका एक्सप्लेनेशन। इसी प्रकार से दूसरा प्रश्न आपका आएगा पोएम या फिर पोएट सेक्शन से। तो पोएम में से किन्हीं एक का जवाब दो या फिर इस पोएट में से किन्हीं एक का जवाब दो, ये भी होगा आपका सत्रह मार्क्स का। तो ये हो गया दूसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न होगा दोस्तों आपका नॉवेल सेक्शन से, जिसमें या तो आप कैरेक्टर वाले का आंसर दोगे या फिर नॉर्मल जो प्रश्न होंगे उनका आंसर दोगे। वैसे मैं आपको बता दूं, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न और पांचवा प्रश्न, इन सभी में भी आपके पास एक्स्ट्रा करके एक क्वेश्चन होंगे, यानी दो क्वेश्चन होंगे, एक का जवाब देना होगा। सेम इसी प्रकार से दोस्तों चौथा प्रश्न में भी आपके पास दो क्वेश्चन होंगे, जैसे ये हो गया, ये हो गया, तो इस प्रकार से होंगे, कोई एक का जवाब दो, ये भी सत्रह मार्क्स का होगा। और पांचवा प्रश्न में भी सेम यही पैटर्न, दो आपके पास होंगे, किन्हीं एक का आपको जवाब देना होगा और ये भी सत्रह मार्क्स का। तो दोस्तों ऊपर आप जितने भी क्वेश्चन देखे हो गेस क्वेश्चन, उन सभी क्वेश्चन के आंसर का हम लोग एक गेस पेपर पीडीएफ के फॉर्मेट में बनाए हैं। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज का हम यूज़ किए हैं। जहाँ पे डायग्राम आना चाहिए वहाँ पे हम डायग्राम बनाए हैं, जहाँ पे पॉइंट्स करके आंसर को लिखना चाहिए वहाँ पे हम पॉइंट्स करके लिखे हैं। कहने का अर्थ, एक बेहतर आंसर के लिए जो जो पैटर्न हो सकते हैं, जो जो अलग अलग वैरायटी हो सकते हैं, उसको हम पीडीएफ में शामिल किए हैं। और जब आप इसी प्रकार से आंसर दे करके अपने एग्जाम से आओगे तो आपको बहुत अच्छा मार्क्स मिलेगा, क्योंकि ये जो कंटेंट होगा ना वो एक यूनिक होगा। लाइन बाय लाइन केवल पेज भरने के ऊपर आप रहोगे तो नंबर नहीं मिलेगा, लेकिन कम शब्द में आंसर लिख करके आ जाओगे, लेकिन बेहतर ढंग से लिख करके आओगे, जहाँ पे आप डायग्राम क्रिएट करे, करे होंगे, पॉइंट्स करके लिखे होंगे, तो वहाँ पे आप आसानी से अच्छा मार्क्स लेकर के आ जाओगे कम पेज में लिखने के बावजूद भी। तो ये हमारा पीडीएफ ले सकते हैं। वैसे मैं बता दूं, ये जो पेपर सेवन का जो हम गेस पेपर बनाए हैं, यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं पेपर सेवन का ये गेस पेपर है, पैंसठ पेज से मिलकर के बना हुआ है। तो ये हो गया गेस क्वेश्चन। यहाँ से एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा एग्जाम में, सारा क्वेश्चन बन जाएगा। ऊपर जितने भी क्वेश्चन मैं बताया हूँ उन सभी क्वेश्चन का आंसर इस पीडीएफ में दिया हुआ है। तो ये हो गया आपका गेस पेपर। इसी प्रकार से पेपर सेवन का हम लोग क्वेश्चन बैंक भी बनाए हैं, जिसमें 2017 से लेकर के 2021 तक के क्वेश्चन का क्वेश्चन जो है ना उसको हम शामिल किए हैं। तो ये क्वेश्चन बैंक भी हो जाएगा 20 पेज के अराउंड, इसमें भी पेज है इसमें। और इसके अलावा पेपर सेवन का जो ऑफिशियल सिलेबस है, इस सिलेबस को हम सिलेबस को भी हम इस पीडीएफ में शामिल किए हैं। सिलेबस कहने का अर्थ बोर्ड जारी किया हुआ है और वहीं से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों पेपर सेवन में जो सत्रह अठारह पोएम है, उस सभी पोएम का जो ओरिजिनल टेक्स्ट है उसका भी पीडीएफ हम लोग क्रिएट किए हैं और वो भी हमारे पास अवेलेबल है। तो अगर आप केवल कंटेंट लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप करना, ये जो नीचे आप नंबर देख रहे हो हमारा WhatsApp number seven zero four eight nine two eight seven four six, इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप करना। ये जितने भी कंटेंट देखो पेपर सेवन का वो सभी मैं आपको सेंड कर दूंगा। वैसे मैं बता दूं मेरे पास पेपर फाइव से लेकर के पेपर एट तक के चारों पेपर का नोट्स है, जिसमें कि गेस पेपर का नोट्स है, क्वेश्चन बैंक है, सिलेबस है, और उसके बाद एक्सप्लेनेशन का भी जहाँ पे इंपॉर्टेंट है वहाँ पे एक्सप्लेनेशन का भी है। पेपर एट में फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन है तो उसका भी पीडीएफ हो गया, उसके बाद पोएम टेक्स्ट है उसका पीडीएफ होगा। कहने का अर्थ सारा कुछ मेरे पास है। अगर आप लेना चाहते हैं तो इस नंबर पे शाम को कॉल या फिर व्हाट्सअप करना, मैं आपको प्रोसेस बता दूंगा। साथ ही साथ पार्ट वन से लेकर के पार्ट थर्ड तक के लिए हम लोग ऑनलाइन बैच भी चलाते हैं। तो अगर आप हमारे साथ ऑनलाइन बैच के साथ जुड़ करके अपना तैयारी करना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप करना, मैं आपको ऑनलाइन बैच में जुड़ने का भी प्रोसेस बता दूंगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।